हेलो फ्रेंट्स, फानेंसेक्ट 2020 में सेक्शिन 194J के अंदर बहुत ही इंपोर्टेंट अमेंडमेंट की गई है जैसा कि अब सभी ओफिस खुल चुके हैं और अब आपका जो बिल है वो बुकिंग करने का टाइम आ गया है तो आपके लिए ये इंपोर्टेंट अमेंडमेंट में जानना बहुत साथ ज़रूरी है तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा ताकि सभी इंपोर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रही तो पहले जलते हैं Finance Act 2020 पर ये आपके सामने उपन किया है मैंने Section 194J of Income Tax Amendment of Section 194J In the long line for the word 10% of such sum the words and brackets 2% of such sum in case of fees for technical service not being a professional service or royalty where royalty is in the nature of consideration of sale distribution or exhibition of cinematographic firm and 10% of such sum in other cases shall be substituted तो दोस्तो Section 194J के अंदर अब दो rates दिये गए है 2% रहेगा fees for technical service के case में और 10% रहेगा professional service के case में और royalty के case में जहांपे condition भी दी गई है अगर royalty है in the nature of sale, distribution and exhibition of scenometric film तो दो rates यहां पे अब आपके लिए दे लिए गए है यह क्यों कि आ गया है rate के अंदर change क्योंकि काफी सारी litigations जो है इससे related department के पास आ गई थी income tax department के पास जहां पे लोगोंने 194J की बजाए जो TDS है वो 194C के अंदर काटना शुरू कर दिया जबकि उन्हें 194J के अंदर काटना था तो ऐसे काफी सारी litigations को कम करने के लिए खतम करने के लिए यहां पे इस rate को reduce कर दिया गया है 2% यहां पे कर दिया गया है इसी के साथ एक important amendment और की गई है in the second proviso for the words, bracket, letters and figure the monetary limit specified under clause A or clause B or section 44AB the word 1 crore rupees in case of business and 50 lakh rupees in case of profession shall be substituted तो पहले क्या था कि अगर आप 44AB के अंदर audit कराने के लिए libel है as an individual and HOF तभी आपको 194J के अंदर TDS deduct करना होता था लेकिन अब यहां पे एक important amendment कर दी गई है अब अगर आपका business का turnover एक करोड से जादा है या फिर अगर आप profession में है और आपका जो receipt है वो 50 lakh से जादा है तो आपको 194J के अंदर TDS काटना होगा बले ही tax audit के लिए आप libel ना हूँ तो condition क्या check करनी है अगर आपका turnover एक करोड से जादा है और अगर आप professional है और आपका receipt 50 lakh से जादा है तो आप TDS deduct करेंगे तो यह दो important जो है amendment यहां पे है यह जो second वाली amendment है 44AB वाली यह section 194C से की गई है 194C से 194J तक जो है इसे change किया गया है जो already मैंने आपके साथ video share की थी अब यहां पे TDS rate के साथ साथ आपको reduce TDS rates को भी consider करना है जब आप bill यहां पे book करेंगे जैसा कि आप सभी को पता है कि TDS के जो rates है वो reduce कर दिये गए है 0.25% और यह नए rates जो है यह effective होंगे 14-5 से लेकर 31-3-2021 तक तो यहां पे आप देख पा रहे हैं सभी जो old rates है उनको reduce कर दिया गया है तो 194J की अभी हम बात कर रहे है तो 2% की जगे अब यहां पे जो है 1.5% and 7.5% and professional fee in other cases technical case में आपको दिखा दिया है यहां पे और other cases में भी जो rate है वो 0.25% deduct करके आपको bill काटना है तो यह थी important amendment